हेलो गाइज, वेल्गम बैक तो माई यूटूब चैनल, आप सब कैसे हैं, आप सब बहुत अच्छे होंगे, फाइनली हम लोग एक और रेस्टिपी के साथ वापिस आ चुके हैं, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बैगन का भरता, तो चलिए शुरू करते हैं, बैगन के भर लगा देने, उसके बाद इसके अंदर हमें लैसुन डाल देना है, लैसुन अगर आप खाते हैं तो ठीक है, अगर आप नहीं खाते तो आप अवाइट कर सकते हैं, इसके बाद इसमें हमें हलका सा सरसो का तेल चारों तरफ से अच्छे से लगा देना है, जिससे यह मतलब हम इसे भूने, गैस पे तो अच्छे से एगदम अंदर तक तेल चला जया वर अच्छे से पन बी जाया है तो अच्छे से सीद्हा आपको यह रख देना है और इसको हलके एकदम मीडियम फ्लेम पे हलका हलका बुनना अगर तेस फ्लेम में आप बुनेंगे तो यह पूरा जल जाएगा और अच्छे से पकेगा भी नहीं जब हमारा बैगन एकदम ब्लैक कलर में आजाए मतलब सारे इसका जो बाहर का कवर है वो आसानी से निकलने लग जाए छिलने लग जाए तो इसको हमें अलग कर लेना है और सेम चीज हम टमाटर के साथ भी करेंगे उसमें सरसो का तेल लगा देंगे चारो तरफ से देन उसको भी सीधा गैस पर रखके अच्छे से बुन लेंगे जब टमाटर का छिलता जो होता है वो निकलने लग जाए बलैक कलर में हो जाए आसानी से एकदम निकलने लग जाए तब हमें टमाटर को निकालना और हमें टमाटर को भी मीडियम फ्लेम में ही पकाना है जिससे मतलब अंदर से भी टमाटर एक दम बढ़िया तरीके से गल जाए जब हमारा बाहर से एक दम ब्लैक कलर में आ जाए अच्छे से छिलने लग जाए तब हमें गैस फ्लेम बंद करनी है और टमाटर को हमें बाहर निकाल लेना है जो यही सेम चीज हमें दूसरे टमाटर के साथ भी करनी है उसमें चारों तरफ से हमने सर्चों का तेल लगा दिया है उसको भी अच्छे से भून लेना है मेडियम फ्लेम में जिससे उसका भी बाहर का छिलका जो होता है वो सारा निकल जाए जैन उसको भी बाहर निकाल लेना है अच्छे से पग गया है जैन उसका जितना भी ब्लैक वाला हिस्सा है वो निकाल देना है अगर आप चाहे निकाल सकते हैं और आप अगर ना चाहे तो आप ऐसे भी इसको बना सकते हैं ऐसे ज्यादा अच्छ टेस्ट रहेगा तो मैंने आपको दिखाने के लिए निकाल के दिखा दिया है लेकिन मैं ऐसे ही बनाने वाला हूँ बैगन का चिलका बहुत कम निकालूँगा पूरा चिलका नहीं निकालूँगा आपको दिखाने के लिए सिर्फ निकालूँगा बैगन का चिलका और बाकी हम लोग ऐसे ही ब अच्छ निकालने के बाद इसको भी परते के साथ में रख लेना है हमारी सारी अलू भी छोकी है अब सारी चीजे में आपस में मिक्स कर देनी अच्छे से देठिए में उनका जो बैगन का ऊपर वाला हिस्सा होता है डंडी होती है, उसकों पक्त बहुत गरम है है, लेका हैं मैश कर लेना जब तक हमारी सारी चीज़े मैश होरी है, तो वीडियो को आप लाइक कर दीज Porsi और अगर अपने सस्क्राइब नहीं किया थो, प्लिस सस्क्राइब कर लिजे चैनल को हमने सारी चीज़ा देखिए अच्छे से मैश कर लिए हैं अब बारी इसमें आती है प्यास डालने की तो हमने प्यास कट करके छोटा छोटा रख लिया था तो अब इसके उपर से हम लोग प्यास डाल देंगे दोस्तों आलू बैक एंट टमाटर हमारे अच्छे से मिक्स हो चुक है अब उपर से हम लोग प्यास डाल रहे हैं भारी कटा हुआ हमने प्यास देखे डाल दिया है अच्छे से सारा प्यास डाल दिया है जितना प्यास डालना चाहिए आप उतना डाल सकते हैं मुझे प्यास पसंदे तो मैं थोड़ा जादा डाल रहा हूं हमने प्यास डालने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है मिक्स अच्छे से करना है वारना टेस्ट इधर उदर हो जाएगा तो हमें अच्छे से मिक्स कर लेना आप चाहे तो हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं आलू अगेरा बहुत गरम है इस वज़े से मुझे हाथ से मैश करना पड़ रहा है उसके बाद हमें उसके उपर से नमक डाल देना है ,ndon उसमें हमें काला नमक भी खेन तर अगर recogniseot सब्हूर के तर और हमें काला नमक फ़ी और रही के आपधा। और पूरस मिर्स निम्बु दाल ने, पूरा रहिसे से निम्बु दाल कि हो देना है , पूरा डाल देना है , yes now लाल मिर्च होती है हलकी सी लाल मिर्च भी डालनी है अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं वरना आप चाहे तो अवाइड भी कर सकते हैं लाल मिर्च का भी टेस्ट बहुत अच्छा हैगा अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो आप मट डाली अगर आप तीखा खाते हैं तो आप डाल सकता है तो इसमें हलकी सी chili flakes डाल दी है देन इसके बाद इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे सारा टेस्ट आपस में अच्छे से mix हो जाए जैन अगर हम bargain का बर्ता बना रहे हैं तो इसमें सारसो तेल तो हम इसमें direct सर्षो का तेल डेखे डाल रहा है सर्षो का तेल बहुत अच्छा filmmaker देगा बैगन के बरते में तो हम ने उसे बढ़ देया और में इसे भी हम बहुत अच्छे से Mix कर लेंगे और हमारा वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइट कीजेगा शेयर कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा और बेल बटन जरूर दबा दीजेगा क्योंकि मेरी वीडियो डेली आती हैं आपको चिची रेसिपी मिलती रहेंगी होके